Hello everyone, this is Alex Smith and welcome to Knowledge the Ambition. स्वागत है आपका नॉलेज द ambition के सेशन में। तो आज हम यहाँ पर बात करेंगे about Global Youth Tobacco Survey. हाल ही में जो है हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा Global Youth Tobacco Survey 4 जो है वो रिलीज़ किया गया है। तो इसी के बारे में हम बात करेंगे। इस रिपोर्ट में जो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स कहे गए हैं about the condition of tobacco use in the youth of India. तो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि आने वाले सभी रेगुलर अपडेट जो है आप तक रेगुलरली पहुंचते रहें। तो चलिए देखते हैं Global Youth Tobacco Survey क्या कहता है। रिसेंटली आपने न्यूज़ में देखा होगा द Health Minister, तो प्रेजेंट टाइम पे Health Minister कौन है हमारे, तो वो है मनसुख मांडविया। मनसुख मा-, एल मांडविया जो है प्रेजेंट टाइम पे हमारे Health Minister हैं और इन्हीं के द्वारा रिलीज़ किया गया है the Global Youth Tobacco Survey 4 GYTS-4। अब ये रिपोर्ट कहती क्या है, इस रिपोर्ट में जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स दर्शाए गए हैं उन पर हम यहाँ पर बात करेंगे। फर्स्ट पॉइंट आपका कहता है more than 29% of students in India were expose to second hand smoke. 29% of students in India were expose to second hand smoke. Number 2, there has been a 42% decline in tobacco use among the 13 to 15 year old school children in the past decade. तो पास्ट डिकेड की यहाँ पर बात की गई है कि जो आपकी 42% डिक्लाइन देखने को मिला है in the tobacco use among the 13 to 15 year old school children. पहले जो थे ये रेशियो ज़्यादा था, लेकिन अब इसमें जो आपकी थर्ड 13 से 15 वर्ष की जो स्कूल के बच्चे थे उनमें जो है वो 42% डिक्लाइन देख, डिक्लाइन देखने को मिला है in tobacco use in the past decade. तो ये इस Survey का कहना है। Use of any form of tobacco was higher among boys. Survey के अनुसार जो आपका tobacco, any form of tobacco, चाहे आपका smoking हो, चाहे जो आपका अदर फॉर्म ऑफ तम्बाकू, तंबाकू होता है, तो use of any form of tobacco was higher among boys. तो ये बेसिक सी बात है, बॉयज़ में हमेशा हायर ही रहता है ये। Next, state with highest use among school children, जो आपके स्टेट्स हैं with the highest use among school childrens, यानी वो स्टेट्स जिनमें जो है स्कूल के बच्चे जो है वो हाईएस्ट यूज़ करते हैं टबैको, तो वो है आपके अरुणाचल प्रदेश एंड मिजोरम। तो अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम जो है वो आपके टॉप स्टेट्स रहे हैं जिनमें school childrens जो है वो टोबैको का सबसे अधिक यूज़ करते हैं। और सबसे कम की बात करें तो वो रहे हैं आपके Himachal Pradesh and Karnataka. States with lowest use among school childrens, यानी स्कूल के बच्चे जो है वो सबसे कम टोबैको का यूज़ करते हैं कहाँ पर, हिमाचल प्रदेश में और कर्नाटका में, ये इस Survey के अनुसार कहा गया है। 38% of cigarettes, 47% of beedi And 52% of smokeless tobacco users initiated the use before their 10th birthday. तो ये भी इस सर्वे का कहना है कि जो आपका 38% सिगरेट यूज़र्स, 47% जो बीड़ी स्मोकर्स होते हैं और 52% जो आपके स्मोकलेस टोबैको यूज़र्स होते हैं वो टोबैको का यूज़ जो है अपने टेंथ बर्थडे से पहले ही कर देते हैं। तो ये इस सर्वे का कहना है। अब यहाँ पर कुछ एक इंपॉर्टेंट सजेशंस दिए गए हैं to curb smoking among as school children. तो स्कूल, स्कूल के बच्चों में smoking को कम करने के लिए क्या-क्या सजेशंस, क्या स्टेप्स लिए जा सकते हैं। प्राइमरी स्केल पर the role of teachers is most crucial in creating awareness among childrens and their parents regarding the harm of tobacco use. तो उस टीचर्स का सबसे अधिक रोल होता है। टीचर्स, टीचर्स जो है उनके हाथों में जो है वो कई सा-, कई सारे बच्चों की जो है वो लाइफ होती है। वो चाहे तो अवेयर कर सकते हैं बच्चों को कि वो टोबैको का यूज़ ना करें, and their parents regarding the harm of the tobacco use. तो सबसे अधिक रोल जो है वो पेरेंट्स और टीचर का रहता है। जो आपकी मोस्ट क्रूशियल रोल रहता है ये इन दोनों का रहता है, ताकि ये अवेयरनेस फैलाए among the children and their parents, बच्चों और उनके माता-पिता को जो है वो अवेयरनेस क्रिएट करें उनमें, ताकि वो टोबैको के हार्म्स को जो है वो पहचान सकें। Next, harmful effects of tobacco use should be incorporated in school curricula at various levels, starting right from the primary school levels. तो यही कहा गया है, यही सजेशंस दिए गए हैं कि प्राइमरी स्केल से जो है जो आपका हार्मफुल इफेक्ट्स है टोबैको यूज़ के, वो आपको उनके बारे में बच्चों को अवेयर करना ज़रूरी है at the various level, starting right from the primary school level. Next हम यहाँ पर बात करते हैं measures taken by the government to control smoking. क्या-क्या स्टेप्स जो है वो गवर्नमेंट के द्वारा लिए गए हैं। सर्वे को हमने यहाँ पर देख लिया, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सर्वे में कहे गए थे। अब मेजर्स जो इंपॉर्टेंट लिए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा to control smoking, number one आता है आपका W H O framework convention on tobacco control, W H O F C T C. ये फर्स्ट मेजर है। India ratified the W H O F C T framework convention on tobacco control, ये 2004 में जो है इंडिया के द्वारा रेटिफाई किया गया था। And it was developed in response to the globalisation of the tobacco epidemic. Next, cigarettes and other tobacco product act, जो आपका C O T P A act है, 2003 का ये एक्ट है, रिप्लेस किया था इसने the cigarette act of 1975। ये प्रो-, प्रोहिबिट करता है, यानी आपका प्रतिबंध लगाता है the advertisement of and to provide for the regulation of trade and commerce in and production, supply and distribution of cigarette and other tobacco products in India. Next आता है national tobacco control programme N T C P programme जो कि 2008 का ये प्रोग्राम था। ऑब्जेक्टिव क्या है इसका? To control tobacco consumption and minimise tobacco consumption related deaths. Activities क्या क्या इसके तहत की गई है? Training and capacity building, information, education and communication activities, tobacco control laws, reporting surveys and surveillance and tobacco cessation. Next आपका cigarettes and other tobacco products packaging and labelling amendment rule 2020, ये 2020 का ये रूल है, अमेंडमेंट रूल्स हैं। It was mandated that the specified health warning shall cover at least 85% of the principal display area of the package. ये इस अमेंडमेंट के थ्रू कहा गया था, ये ज़रूरी किया गया था। स्पेसिफाइड हेल्थ वार्निंग, जो आपकी स्पेसिफाइड हेल्थ वार्निंग है वो आपकी पैकेजिंग के ऊपर लेवल होनी चाहिए, एटलीस्ट 85% जो है पैकेज के ऊपर वार्निंग होनी चाहिए, जो कि प्रेजेंट टाइम पे आपको देखने को मिलती है। किसी भी टोबैको प्रोडक्ट पर जो है उसके 85% एरिया पर जो है आपको हेल्थ रिलेटेड वार्निंग देखने को मिलेगी। Of this 60% shall cover pictorial health warning, 60% जो है वो पिक्चोरियल यानी पिक्चर फॉर्म में हेल्थ वार्निंग होनी चाहिए, and 25% shall cover textual health warning. And then आता है आपका prevention and control of pollution act of 1981, recognise smoking as an air pollutant. तो इसमें जो है smoking को as a air pollutant recognise किया गया था। Cable television network amendment act भी है 2000 का, जो कि प्रोहिबिट करता है the transmission of advertisement on tobacco and liquor in India. तो इस अमेंडमेंट एक्ट के तहत जो है प्रतिबंध है किस पर? The transmission of the advertisement. आप किसी भी टोबैको या लिक्वर प्रोडक्ट की एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकते, ये अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू प्रोहिबिटेड है। तो ये सभी मेजर्स जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा लिए गए हैं। इसके अलावा ग्लोबल यूथ सर्वे को हमने यहाँ पर देख लिया, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, I hope आप इससे समझ गए होंगे। इसी के साथ वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and best of luck for your bright future.